Bihar InShots subscribe button पर क्लिक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। हमारे पिछले वीडियो को कई लोगों द्वारा देखा गया, आपकी प्रतिक्रियाएँ भी हमें मिली, आपके सवाल भी हमें मिले। जब आपके सवाल हम तक पहुँचे तो हमने सोचा कि वत्सला सिंह तक और डीएम तक इन सवालों को पहुंचाना ज़रूरी है। आपको बता दें कि dm dharmendra kumar ने अपनी पत्नी वत्सला सिंह को तलाक की अर्जी दाखिल की है, जिस पर सुनवाई कोर्ट में चल रही है। लेकिन जब vatsala singh dm dharmendra kumar के घर के बाहर धरने पर बैठ गईं तो यह बात मीडिया में जोर शोर से उछलने लगी। उसके बाद वत्सला सिंह ने डीएम से माफ़ी भी मांगी अपनी गलतियों के लिए और कई आरोप प्रत्यारोप का जिक्र किया। कुछ और सवालों पर हम बात करेंगे जो वत्सला सिंह की भी हैं, dm dharmendra kumar की भी हैं और आपकी भी हैं। जिसमें से पहला सवाल जब हमने वत्सला सिंह से पूछा वो यह था कि क्या मॉडर्न बनती हैं वत्सला सिंह, घर में घरेलू कपड़े नहीं बल्कि ऐसे कपड़े पहनती हैं जो अमर्यादित है। यह आरोप dm dharmendra kumar द्वारा लगाए गए, जिसके जवाब में वत्सला सिंह ने कहा कि उन्होंने अपने घर में कपड़े पहनते वक्त उसका खास ख्याल रखा, यहाँ तक कि वो जब अपने मायके में भी थी तो वह ऐसे किसी कपड़े को नहीं पहनती थी जो उनके घर वालों को, माता-पिता को पसंद ना आए। साथ ही साथ वत्सला सिंह ने यह भी कहा कि अगर कपड़ों से कोई दिक्कत थी तो उसके बारे में डीएम साहब को मुझसे कहनी चाहिए थी, ना कि मेरे परिवार वालों से, मेरे रिश्तेदारों से। वत्सला सिंह ने एक आरोप लगाया कि जब dm dharmendra kumar को किसी बात से दिक्कत होती थी तो वह वत्सला सिंह, जो कि उनकी पत्नी है, उनसे ना कहकर अन्य लोगों से ज़्यादा कहा करते थे। वहीं दूसरा आरोप वत्सला सिंह पर यह लगा कि वत्सला सिंह चाहती थी कि डीएम अपने माता-पिता के साथ नहीं बल्कि अकेले उनके साथ रहें, जिसके जवाब में वत्सला सिंह ने कहा कि वह उनके माता-पिता के साथ रहना चाहती थी और यह भी चाहती थी कि वह भी उनके साथ अपने मतलब कि अपने सास ससुर के साथ रहें। और उन्होंने आगे यह कहा कि अभी वो लोग यानी कि डीएम और वत्सला सिंह काफ़ी छोटे हैं और उन्हें माता-पिता की सहायता की ज़रूरत है, सलाह की ज़रूरत है। और यह भी कहा कि अपने सास ससुर द्वारा वत्सला सिंह को खूब प्रेम मिला, मगर उनके पति ही उनके साथ रहना नहीं चाहते थे। कभी अपने जंगल यानी कि बगहा में पोस्टिंग की बात करके वत्सला सिंह को मना करते साथ रहने से, तो कभी किसी और बहाने से। जब हमने पूछा उनसे कि अगर आप इतनी अच्छी थी तो फिर dm dharmendra kumar ने आपको तलाक क्यों दिया, तो वत्सला सिंह का यही कहना था कि dm dharmendra kumar मुझसे रह, मेरे साथ रहना नहीं चाहते थे। उनका कहना था कि मैं बहुत मॉडर्न हूँ, इंग्लिश में बात करती हूँ, लेकिन यह सब तो मुझे शादी से पहले भी उन्हें पता था, तो पहले आपत्ति क्यों नहीं की, बाद में क्यों की? यह सवाल वत्सला सिंह ने पूछा। और साथ ही साथ यह भी कहा कि सारी बातें शादी के पहले होने के बावजूद भी वह उन्होंने ऐसा किया। दूसरा सवाल हमने यह पूछा उनसे कि आप मायके कैसे आई, तो उन्होंने कहा कि मैं कुछ दिनों की छुट्टी के लिए जब मायके आई तो उसके बाद उन्होंने कॉल उठाना बंद कर दिया, मैसेज का रिप्लाई करना बंद कर दिया, साथ ही साथ मुझे टॉर्चर करते, मुझे तलाक के लिए राज़ी करने की कोशिश करते और एक बार उन्होंने एक तलाक अर्जी पर मुझसे साइन कराने की भी कोशिश की थी, पर मैंने नहीं किया। तो वही साफ साफ कहना था कि जब वो मायके आई उसके बाद dm dharmendra kumar का उन्हें जवाब नहीं मिला, जिस कारण से वो अभी तक मायके में ही है। जब बात उस केस की हुई, उस तलाक अर्जी की हुई कि उस पर काउंसलिंग में क्या कुछ हो रहा है, तो उन्होंने कहा कि पुलिस वाले मुझे टॉर्चर करते हैं, वह ऐसी ऐसी सवाल पूछते हैं जिससे लगता है कि वह मेरा मजाक उड़ा रहे हैं और कोई काउंसलिंग नहीं करना चाह रहे। उन्होंने कहा कि मुझसे सिटी एसपी ने पूछा कि आप क्यों रहना चाहती हैं अपने पति के साथ, तो जाहिर सी बात है कि यह सवाल किसी भी महिला से पूछा जाना चाहिए कि वह अपने पति के साथ क्यों रहना चाहेगी। फिर दूसरे सवाल में सिटी एसपी ने कहा कि यह वो एक डीएम बन गए हैं इसलिए आप ऐसा कह रही हैं। तो वत्सला सिंह का जवाब था कि जब वह डीएम नहीं थे तब मेरी उनसे शादी हुई थी, मुझे अपना पति वापस चाहिए, मुझे किसी डीएम से कोई मतलब नहीं है, मुझे बस एक पति के रूप में धर्मेंद्र कुमार वापस चाहिए। यह बातें जब आगे बढ़ी तो तलाक अर्जी की भी जिक्र हुई, जिसमें dm dharmendra kumar ने कहा है कि उनके पास एक ऑडियो टेप है जिसमें वत्सला सिंह ने तलाक की बातें कही हैं, जिसके जवाब में वत्सला सिंह ने कहा कि झगड़ा किस घर में नहीं होता और झगड़ा जब बढ़ता है तो बातें सीरियस भी हो जाती हैं, मगर उसे रिकॉर्ड करना एक पति का धर्म नहीं है। इन तमाम बातों को हमने आपके सामने रखा, आप भी अपनी प्रतिक्रिया इस पर दें। शुक्रिया।
Bihar InShots subscribe button पर क्लिक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।